इस इस इंडिया कंपनी भारत कैसे आई अब ये जानने के लिए हमको ये समझने की जुरूरत है कि वो वक्त लगबख 400 साल पहले जब ना कोई हवाई मार्ग हुआ करता था और ना ही कोई दूर संचार के साधन तब इतने हजारों किलो मीटर का समंदरी मार्ग तै करके एक मह महादवीब से दूसरे महादवीब तक आना और वहां अपना व्यापार करना इसका क्या कारण रहा होगा इसके लिए हम एक उधारन समझ लेते हैं जैसे कोई व्यापारी व्यापार करता है और उसका व्यापार बहुत अच्छा चल रहा हो और वो बहुत धनी बनता जा रह ये उस समय की बात है जब भारत के मसाले यूरोपिय देशों में बहुत पसंद किये जाते थे उस समय यूरोप में सबसे वर्चस्वाला देश इटली हुआ करता था भारत से मिली काली मिर्च तो बहुत ही जादा पसंद की जाते थी काली मिर्च की भारी खेब, माला बार से अदन की खाड़ी और फिर वहां से लाल सागर याने रैट सी के जरीए मिसर को जाते थी मिसर से ये भूमत्य सागर से होते हुए इटली तक पहुशती थी इस तरह भारत से पहुशे हुए ये मसाले वहां के व्यापारी कई गुना दाम बढ़ा कर अपने पडोसी देशों को बेश दिया करते थे उन्हीं देशों में से एक देश था पुर्तगाल, पुर्तगालियों को ये दाम बहुत जादा अखराते थे जो कि पुर्तगाल भी एक ऐसा देश था जो दो तरफ से समंदर से गिरा था तो वहां पर अच्छे नाविकों की कोई कमी नहीं थी उन्में से एक नाविक था वासको डिगामा वासको डिगामा जिसे कौन नहीं जानता कहते हैं वासको डिगामा ने भारत की खोच की भारत की खोच? सोचने में थोड़ा अजीब लगता है भारत जो कि कई हजारों सालों से एक ऐसा भूखंड रहा है जिसे कभी किसी खोच की जरूरत नहीं थी हाँ वासको डिगामा ने यूरोप को एशिया से जोडने वाला एक ऐसा समंदरी मार्ग जरूर दिया था जिससे एशिया और यूरोप के बीच व्यापार का रास्ता आसान हो गया जबकि इससे पहले यूरोपिय देशों के लिए भारत एक पहली जैसा था वासको डिगामा ने अपनी यात्रा पुर्तगाल के लिस्बन से 8 जुलाए 1497 में चार जहाजों जिसमें 170 से जादा आदमी थे के साथ शुरू की वासको डिगामा Cup of Good Hope अफरीका के दक्षनी कोने से समंदर के रास्ते होते हुए भारत की पस्चिम तरपर इस्थित केरल के कालिकट पहुचा तरह यूरोपिय देश भारत आने लगे और अपने व्यापार को बढ़ाने लगे चोकि पुर्तगाली, डच और फ्रांसेसी बिटेन से काफी पहले ही भारत की साथ व्यापार करने लगे थे अब जब ये व्यापारी भारत की साथ व्यापार करके सशक्त बनते जा रहे थे तो बस पृटेन को भी लगा कि वो लोग भी यहां आएं और व्यापार करें क्योंकि उस समय अंग्रेजों का सामराज्य हिचकोले खा रहा था पृटेन के कई बड़े व्यापारियों ने 10 अप्रेल 1591 में इस्ट इंडिया कमपनी अनौपचारिक तोर पर इस्थापित की अब इस कमपनी में कोई अर्चन ना आ है लहाज़ा पृटिश राजगराने से जुड़े आला अफसरों को भी इसमें हिस्सिदार बनाया गया आखिरकार 31 दिसंबर 1600 में महारानी की मन्सूरी के बाद इस कमपनी पर प्रिटिश राजगराने की मोहर लगा दी गए इस्ट इंडिया कमपनी को इंडोनेशिया, दक्षन अफ्रीका, भारत, चीन, बर्मा जैसे पूर्वी देशों में व्यापार फैलाने की अनुमती मिल गए अब इस्ट इंडिया कमपनी कोई छोटी मोटी कमपनी नहीं थी उसके पीछे ब्रिटेन की राजसी ताकते खड़ी थे सर थॉमस स्मित कमपनी के पहले गवर्नर बने इसका मुख्याल है इंडिया हाउस लंडन में बना इस्ट इंडिया कमपनी का पहला बढ़ाव भारत नहीं बलकि इंडोनेशिया था कमपनी के पांच जहाज इंडोनेशिया के लिए 1601 में निकले इसके बाद इस्ट इंडिया कमपनी 1607 में दक्षन अफरीका पहुची जब इस्ट इंडिया कमपनी ने यहाँ पर अपने ऑफिस जमा लिये तब उन्होंने भारत की और रुख किया और आखिर कर विलियम हौकिन्स के नेतरुत्व में हैक्टर नाम का जहाज 24 अगस्ट 1608 को सूरत के तड़ पर पहुचा उस समय भारत पर मुगलों का शासन था और जहांगीर तादकालिक मुगल शासप थे हौकिन्स व्यापार की नियत से भारत आया था इसलिए उसने राजदूत के रूप में जहांगीर के दरबार में हाजरी लगाई भारत में व्यापार करने के लिए जहांगीर से अनुमती मिलना इत्ता आसान नहीं था क्योंकि उस समय डच और पुर्टगाली अपने पाउं चमा चुके थे शुरू में जब अंग्रेज व्यापारियों ने जहांगीर के दरबार में हाजरी थी तो उन्होंने यूरोप से लाई हुई वस्तूओं को तौफे के रूप में जहांगीर को सौपा ये वस्तूओं बहुत ही बेजोड और शांदार थी भारत वैभव धन दौलत के मामले में तो बहुत आगे था पर तरक्की के मामले में वो यूरोप से कहीं जादा पीछे था लिहाज़ा ये वस्तूओं मुगल शासकों को बहुत आकर्शित करती थी इसलिए मुगल शासकों को मनाने का इससे आसान तरीका अंग्रेजों के लिए और कोई न था इन सब चीजों से चहांगीर अंग्रेजों से खुश तो बहुत हुआ लेकिन वो अंग्रेजों को भारत में व्यापार करने की अनुमती देने से हिच्चक रहा था क्योंकि वो डच और पुर्टगालियों को नाराज नहीं करना चाहता था फिरकार काफी वक्त के बाद अंग्रेजों को व्यापार करने की अनुमती मिल गए लेकिन मामुली वस्तों की ही अंग्रेज इससे निराश दरूर हुए लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी अंग्रेजों को ना केवल मनवांचित व्यापार करने की अनुमती मिली बलकि भारत में फैक्टरियां इस्थापित करने की मंजूरी भी मिल गए इस्ट इंडिया कंपणी ने अपनी पहली फैक्टरी 11 जनवरी 1613 में सूरत में इस्थापित कर ली भारत की बेश कीमती संपद्दा जहाजों में भरकर यूरोप चाने लगी यूरोपिय बाजारों और इंग्लेंड की फैक्टरियों में बना सामान भारत आने लगा 1646 तक अंग्रेजों ने लगभग 23 फैक्टरियां इस्थापित कर ली थी जो भारत के ही कच्चे सामान को लेकर बनाई जाती थी ब्रिटिश फौजें ही समंदर में उनके जहाजी बेड़ों की सुरक्षा करती थी लेकिन बाद में कमपणी इस इस्थती में आ गई कि भारत में उनके जहाजों को उनकी प्राइविट सेना ने संभाल लिया जब औरंग जेब का शाशनकाल था तब अंग्रेजों ने उनसे बिना पूछे कुछ हिस्सों पर कबजा कर लिया इस से नाराज होकर औरंग जेब की सेना ने अंग्रेजों के तांत खटे ही नहीं किये बलकि उनको भारत से चले जाने का आदेश भी दिया था पर अंग्रेजों ने माफी मांग कर जादा कस्टम ड्यूटी देना शुरू कर दिया इस तरह धीरे धीरे इस इंडिया कमपनी ने बड़े ही सुनी ओजित ठंक से अपने आपको भारत में मस्बूत किया अंग्रेजों ने कच्चे माल की आपूर्ती और भारती बाजार में अपने सामान को बेचने के लिए कई बड़े भारती व्यवसाईयों को अपने साथ मिला लिया इस तरह East India Company में अंग्रेजों और भारती विवसाईयों का गठबंदन बहुत कारागार साबित हुआ कहते हैं East India Company जितने साल भी भारत में रही मुनाफिय में ही रही एक छोटी सी पूंजी के साथ भारत आने वाली कमपनी के बारे में कभी किसी ने नहीं सोचा होगा कि ये भारत में 200 सालों तक राज करेगी आने वाले दिनों में अंग्रेजों ने भारत को गुलाम बना डाला लेकिन यहां बात East India Company के भारत आने की है और भारत में अपने पाउं जमाने की हुई है तो इस पर अपनी प्रतिक्रिया अवश्य भीत